तो मुझे एक ऑर्डर आता था किसी दो दिन में। उस टाइम मुझे काफ़ी लगा कि मैंने ये क्या कर दिया। मैं बैठी हुई हूँ, पूरी कोशिश कर रही हूँ, पूरा चाहती हूँ, पर मुझे ऑर्डर्स तो आ ही नहीं रहे हैं। पहले साल मेरा रेवेन्यू एक लाख चालीस हज़ार था। 2023 और 24 में मैं छः करोड़ का रेवेन्यू करने वाली हूँ। Hi, I am Priyasha Saluja and I am the founder of Cinnamon Kitchen.
Ma'am ma'am फिर से एक टेक करते हैं, ये अच्छा नहीं हुआ।
Please Shreya, don't intimidate me like that.
आप सोचोगे नहीं, बाहर जा रहे हो, अंदर आ रहे हो, ये नहीं, मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ, आपको दो परसेंट देना था।
Don't intimidate me like that. ये लाइन और ये पिच आपके पास shark tank season 3 और सोशल मीडिया से पहुंच ही गई होगी। तो आज मैं आपको बताती हूँ इसके पीछे की कहानी। जब आपके दिमाग में कोई आइडिया आए और आप कुछ करना चाहो तो मैं तो आपको बोलूँगी ले लो वो रिस्क, करके देखो कि क्या होता है। जैसे मैंने लिया और पचास हजार से शुरू हुआ हुआ मेरा बिजनेस आज बारह करोड़ की वैल्यूएशन पे है। हाय, मेरा नाम priyasha saluja है और मैं delhi से हूँ। मैं the cinnamon kitchen की फाउंडर हूँ, जो कि बिना डेयरी, बिना ग्लूटेन, बिना अंडे के केक्स, कुकीज़, क्रैकर्स और ये सारे डेली खाने के सामान बनाता है। मैं तेरह साल की थी जब मुझे पता चला मुझे pcos है। उस वक्त मुझे समझ नहीं आया कि मैं इसका इलाज कैसे करूं, पर जब मैं बड़ी हुई और मैंने इंटरनेट पे देखा कि मैं इसके लिए क्या-क्या कर सकती हूँ, तो मैंने घर पर आकर खाना बनाने का एक्सपेरिमेंट शुरू किया। अब मैं आपको बताती हूँ कि pcos होता क्या है। जब मैं तेरह साल की थी तो मुझे पीरियड्स रेगुलर नहीं आने शुरू हुए, मुझे hair growth, lethargy, fat body में भरना, ऐसी काफ़ी सारी प्रॉब्लम शुरू हुई। तब मुझे काफ़ी फ्रस्ट्रेशन लगी कि मेरे साथ ये हो रहा है और मेरे दोस्तों के साथ कुछ नहीं हो रहा है। वो जो चाहते हैं वो खा पा रहे हैं, पी पा रहे हैं, पर मैं जो भी खाती हूँ मेरी बॉडी पे उसका एकदम से असर दिखता है। उस समय तो मुझे समझ नहीं आया कि मैं क्या करूँ। pcos के रिलेटेड उस समय इतनी अवेयरनेस भी नहीं थी। उसके बाद मैं डॉक्टर के पास गई और मैंने उन्हें अपने सिम्टम्स बताए। उन्होंने मुझे दुनिया भर की दवाइयाँ दे दी, थायराइड की, डायबिटीज़ की, पतले होने की, आप जिनका नाम भी ना जानते हो। पर मैंने उस समय डिसाइड किया कि मुझे ये दवाइयाँ कुछ नहीं लेनी है और मैंने अच्छी डाइट और एक्सरसाइज से अपनी बॉडी को बेहतर बनाने की कोशिश करी। इस दौरान मेरी पढ़ाई लिखाई चल रही थी। मैं डीपीएस Noida से पढ़ी हूँ स्कूल में और उसके बाद मैं delhi यूनिवर्सिटी गई, जहाँ पे मैंने बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ पढ़ा था। मैंने थोड़े समय पीडब्ल्यूसी में नौकरी करी, टैक्सेशन में। उसके बाद मैं मुंबई चली गई, जहाँ पर मैंने एडवर्टाइजिंग में डेंसू में नौकरी करी। जब मैं नौकरी के लिए पहली बार मुंबई गई तो मैं पहली बार अकेले रह रही थी और मेरे पास मेरा किचन था। मैं हर संडे सुपरमार्केट जाकर बेहतरीन से बेहतरीन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स लेकर आती थी और हर शाम को तीन या चार घंटे अपने लिए पूरे हफ्ते का खाना बनाती थी। मैं अलग-अलग तरीके के सैलेड्स, पैनकेक्स, मीठा, अ, मील्स हर एक चीज़ प्रिपेयर करती थी। मैं रोज़ अपने लिए चार टाइम का खाना लेकर जाती थी, breakfast, lunch, evening snack and dinner. मैंने देखा कि ऑफिस में सब अपनी डेस्क पे बैठते थे और दोपहर को बाहर से खाना मंगा के खा लेते थे, जबकि मैं अपने लिए खुद खाना बनाकर लेके जाती थी। अब ये खाना मैं अपने सारे कोलीग्स को खिलाती थी और उन्हें ये काफ़ी पसंद आने लग गया। मुझसे वो बोलते थे कि आप क्यों इतनी मेहनत करके बनाते हो जब आप इजीली मंगा सकते हो। तब मैंने उन्हें बताया कि आप जो बाहर से मंगाते हो उसमें जितने प्रिजर्वेटिव्स और एडिटिव्स होते हैं जो आपकी हेल्थ को गलत तरीके से इम्पैक्ट करते हैं, मैं उनसे दूर रहना चाहती हूँ क्योंकि मैं एक हेल्दी बॉडी चाहती हूँ। जब मैंने उन्हें ये खाना खिलाया और उनके लिए बनाया तो उन्हें काफ़ी अच्छा लगा। धीरे धीरे जब मैं और बनाती गई और और एक्सपेरिमेंट करती गई तो मेरे लिए ये प्रोसेस एक फास्ट भी होता गया और मुझे और पसंद भी आने लग गया और मैं इसमें बेहतर भी होती गई। मैं अलग अलग एक्सपेरिमेंट करती थी और लोगों को खिलाती थी और उनसे फीडबैक लेती थी इस चीज़ के लिए। जब मैंने और बनाया तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे सबसे ज़्यादा मीठा और डिज़र्ट्स बनाना पसंद है। एक समय ऐसा आया जब मेरे इंस्टाग्राम पर सिर्फ खाने की फ़ोटो और रेसिपी थी। उस समय मेरे फ्रेंड्स ने मुझे इनकरेज किया कि आप इंस्टाग्राम पेज बनाइए एक खाने के लिए, और इसी से शुरुआत हुई cinnamon kitchen के पेज की। स्टार्टिंग में ऐसा कोई ख्याल नहीं था कि मुझे इसको Business बनाना है। मैं सिर्फ खाने की फ़ोटो लेती थी, अपनी खाने की रेसिपी बनाती थी ताकि लोग इसे बना सके अपने घर पर। इस समय इंस्टाग्राम की शुरुआत ही हुई थी और जो मैं कर रही थी वो लोग काफ़ी रुचि से देख रहे थे। जब मैंने ये फ़ोटोज़ अपने खाने की इंस्टाग्राम पे डालनी शुरू करी तो लोगों ने मुझे पूछा कि क्या मैं उन्हें ये बनाकर दूंगी। मैंने उन्हें बोला कि आपके पास रेसिपी है, सब कुछ लिखा हुआ है, आप अपने घर पे बना लीजिए। उस समय उन्होंने मुझे बोला कि हम नहीं बनाना चाहते हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं है, आप हमें बनाकर दे दीजिए। इसी से मुझे समझ आया कि मार्केट में इतना बड़ा गैप है कि इस चीज़ की डिमांड भी है, लोग हेल्दी खाना चाहते भी हैं, पर उनके पास टाइम और विलिंगनेस की कमी है। इसी से मुझे cinnamon kitchen as a brand का आइडिया आया। इस समय मैंने सोचा कि मैं मुंबई से वापस delhi जाऊंगी और घर जाकर cinnamon kitchen की शुरुआत करूंगी। मैंने बहुत ही खुशी से अपने पेरेंट्स को फ़ोन लगाया और उन्हें बोला कि मैं cinnamon kitchen शुरू करना चाहती हूँ। उस समय वो घबरा गए, वो बोल रहे थे बेटा एमबीए कर लो, नौकरी अच्छी है तुम्हारी और अच्छी नौकरी लग जाएगी, ये सब करने की क्या ज़रूरत है, क्या पता ये कैसा होगा, तुम बस टाइम वेस्ट करोगे। हालांकि मेरे पेरेंट्स हमेशा काफ़ी इंकरेजिंग रहे हैं, वो इस चीज़ से थोड़ा डर रहे थे और एक्चुअली सच तो ये है कि मैं भी डर रही थी, पर मेरे अंदर इस चीज़ की खुशी और एंथुजियाज्म बहुत था। सच बोलूँ तो मेरा दिमाग भी काफ़ी अनसर्टन था।
फिर मैंने सोचा कि मैं नौकरी तो कर ही रही हूँ, अगर एक साल बाद cinnamon kitchen नहीं भी चला तो मैं नौकरी दोबारा कर लूँगी। तो अगर मैं ऑलरेडी जो अभी कर रही हूँ वो एक साल बाद कर सकती हूँ तो एक्चुअली इतना बड़ा रिस्क भी नहीं है। और अगर मैं अभी ये रिस्क नहीं लूँगी तो कब लूँगी? अब cinnamon kitchen चार साल करने के बाद जब मैं मुड़ के देखती हूँ तो मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर आप भी ऐसी दुविधा में हो और आप भी कुछ करना चाहते हो तो वो आप वो रिस्क लो, आप ज़रूर करो, क्योंकि आप हमेशा सोचते रह जाओगे कि मैं करती तो क्या होता। cinnamon kitchen की शुरुआत 2019 के एंड में हुई। उस समय मैंने अपने घर पर अपने कमरे में एक छोटा सा काउंटर लगाया, जहां एक छोटे से अवन से मैंने खाना बनाना शुरू किया और इंस्टाग्राम पर बेचना शुरू किया। छः महीने बाद मेरे ऑर्डर्स इतने बढ़े कि मैं 1000 स्क्वायर फीट की फैसिलिटी में आई। उसके छः महीने ही बाद मैं मुझे एक 2500 स्क्वायर फीट की फैसिलिटी में मूव करना पड़ा क्योंकि ऑर्डर्स और बढ़ गए। आज की डेट में हम 5000 स्क्वायर फीट की फैसिलिटी में हैं, जहां हम 35 लोगों से ज़्यादा को एम्प्लॉय करते हैं। पहले साल जब मैंने 2019 में स्टार्ट किया था तो मेरा रेवेन्यू एक लाख चालीस हज़ार था। 2023 और 24 में मैं 6 करोड़ का रेवेन्यू करने वाली हूँ। cinnamon kitchen के प्रोडक्ट्स पूरे India में हमारी वेबसाइट, ब्लिंकिट, अमेजॉन और रिटेल स्टोर्स पे अवेलेबल हैं। बट ये एक लाख चालीस हज़ार से छः करोड़ की जर्नी आसान नहीं थी। मुझे काफ़ी दिक्कतें आई इस जर्नी में। जब मैंने शुरू में इंस्टाग्राम पेज से शुरुआत करी और मैं पूरी नौकरी छोड़कर बैठी हुई थी तो मुझे एक ऑर्डर आता था किसी दो दिन में। उस टाइम मुझे काफ़ी लगा कि मैंने ये क्या कर दिया, मैं बैठी हुई हूँ, पूरी कोशिश कर रही हूँ, पूरा चाहती हूँ, पर मुझे ऑर्डर्स तो आ ही नहीं रहे हैं। क्या मैंने कुछ गलत कर दिया? क्या मैं नौकरी करती तो ही अच्छा होता? पर जो मुझे पसंद था वो करने के लिए मैं कंसिस्टेंटली लगी रही और आज मुझे लगता है कि मैंने ऐसा कर कर सही किया। cinnamon kitchen एक 2500 स्क्वायर फीट की फैसिलिटी में पहुंच गया था, जहां 25 लोगों से ज़्यादा हम एम्प्लॉय कर रहे थे। सब कुछ बढ़िया चल रहा था, पर मैंने सोचा इस वक्त हमें फंड्स रेज करने की काफ़ी ज़रूरत है। और फिर मैंने देखा कि shark tank India आया है। मैं बचपन से shark tank यूएस देखकर तो बड़ी हुई थी, पर मैं इतनी एक्साइटेड थी कि shark tank India आया है और इससे अच्छा प्लेटफॉर्म मेरे Business को पैसे रेज करने के लिए नहीं था। मैंने shark tank का फॉर्म भरा, मेरा सिलेक्शन हुआ और अक्टूबर में मैं पहुंच गई मुंबई अपना Business प्रेजेंट करने के लिए Sharks को। ये पहली बार थी जब मैं Business के लिए पैसे रेज कर रही थी या मैं Business को वैल्यू कर रही थी। काफ़ी सारे मेट्रिक्स जो लोगों के लिए बहुत ही कॉमन है, जैसे कि एवरेज ऑर्डर वैल्यू क्या है, आपका कितना रिटर्न आ रहा है, कितना प्रॉफिट मार्जिन है एग्जैक्ट परसेंटेज में, ये सब चीज़ों को बारीकी से मैं पहली बार समझ रही थी। मैं ऐसे तो जानती थी कि मेरा मेरा Business पैसे बना रहा है, पर कितने क्या दस टेक्निकल सवाल मैं पहली बार सुन रही थी। मैं काफ़ी एक्साइटेड थी इस जर्नी को देखने के लिए और इस प्रोसेस पे जाने के लिए। मैं टैंक में गई अपना Business पिच करने के लिए। मैंने पांचों Sharks को अपना Business प्रेजेंट किया, मैंने उन्हें अपने प्रोडक्ट्स खिलाए और उन्हें प्रोडक्ट्स बहुत पसंद आए और इसने मुझे बहुत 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 खुशी दी।
इस समय फिर हमने नंबर्स की बात करनी शुरू करी। नंबर्स मुझे इस समय दिल से एकदम याद थे। मैंने उनको अपने बिजनेस का नंबर्स बताए, प्रोडक्ट बताया, प्रॉफिटेबिलिटी बताया, विजन बताया और वो सब बहुत इम्प्रेस थे। हमें कुछ नेगेटिव रिमार्क्स आए, पर मैं आपको एक चीज़ इसमें ज़रूर बोलूँगी कि किसी भी समय आपका बिजनेस हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होगा। कुछ खामियां आपको अपने बिजनेस में ज़रूर होंगी, पर इसे आपको शेक नहीं होना है। आप हमेशा उसे फ्यूचर में बेटर बना सकते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि आपके बिजनेस की वैल्यू कम है, इसका यही मतलब है कि आपका बिजनेस में स्कोप है, राइट? तो आप इस चीज़ को ध्यान रख के कभी भी अगर आप नेक्स्ट सीजन में जाने का सोच रहे हैं तो मेरी एडवाइस ये रहेगी कि आप उस फीडबैक को रिसीव कीजिए, उस पर काम कीजिए, पर उसे अपने आप अपना कॉन्फिडेंस कम मत करने दीजिए। जब विनीता और अनुपम ने मेरे पैकेजिंग की बात करी तो वो फीडबैक मैंने पॉजिटिवली लिया। मुझे पता था कि बिजनेस में मेरी पैकेजिंग को इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, बट बेसलाइन पे मेरे प्रोडक्ट्स अच्छे थे, मेरा ब्रांड अच्छा था, मेरे कस्टमर्स को मेरे प्रोडक्ट्स पसंद आए थे, Sharks को मेरे प्रोडक्ट्स पसंद आए थे, तो मुझे ये तो पता था कि मेरे बिजनेस में बहुत पोटेंशियल है और इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने अपनी पिच कंटिन्यू करी। जैसे कि मैं आपको बता रही थी, मैं अपना बिजनेस पहली बार पिच कर रही थी, तो गई तो मैं इन्वेस्टमेंट के लिए थी, पर मुझे ऐसा लगा कि अगर मुझे इन्वेस्टमेंट नहीं भी मिलती तो एटलीस्ट shark tank के प्लेटफॉर्म के थ्रू लोग मुझे जानेंगे तो सही। बट एंड में एक्चुअली मेरे पास एक नहीं तीन तीन ऑफर्स थे और इसे देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। मुझे विनीता, अनुपम और अमन तीनों ने ऑफर किया। टुवर्ड्स द एंड मैंने अमन का ऑफर लिया क्योंकि उन्होंने मुझे बेस्ट वैल्यूएशन दी और क्योंकि डी टू सी में और मार्केटिंग में मुझे लगता है कि मेरी वो काफ़ी मदद कर सकते हैं। एक टिप मैं इसमें आपको और देना चाहूँगी कि अपने Sharks के बारे में जानिए ज़रूर। आप ये समझिए कि आपके बिजनेस को ग्रो करने के लिए किस किस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और उस हिसाब से अपने Sharks को बहुत वाइजली चूज़ कीजिए। shark tank पे जाना मेरे लिए एक सपना सच होने जैसा था। ना ही कि मुझे फंडिंग मिली, बट मेरी पिच भी वायरल हो गई और इसका असर मुझे cinnamon kitchen की सेल्स पर भी दिखा। हमारे ऑर्डर्स चार गुना हो गए। हमारे इतने इन्वेस्टर्स से कॉल आया, लोगों ने ब्रांड को इतना पसंद किया जब इतने सारे नए लोगों ने ट्राई किया। shark tank ने मुझे इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया जहां मैं अपनी ब्रांड के बारे में लोगों को बता सकूं और इससे मुझे ये भी रियलाइज़ हुआ कि इस ब्रांड का स्कोप यहाँ नहीं यहाँ है और मैं अब चाहती हूँ कि मैं इस ब्रांड को इसके फुल पोटेंशियल पर लेके जा सकूँ। अगर मैं सेल्स की बात करूँ तो हम दिन के अपनी वेबसाइट से अराउंड सत्तर ऑर्डर करते थे, जहां हम तीन सौ ऑर्डर्स कर रहे हैं। हमारे बल्क ऑर्डर्स भी काफ़ी बढ़ गए हैं। हमारे को इतने सारे लोगों ने बिजनेस कोलैबोरेशन के लिए भी अप्रोच किया है, स्पीकर इनवाइट्स के लिए भी अप्रोच किया है कि कि पूरी ब्रांड का रिकॉग्निशन और प्लेटफॉर्म ही बदल गया है। इन दी एंड मैं आपको यही बोलना चाहूँगी कि अगर आप एक रिस्क लेना चाहते हैं, आपके पास एक सॉलिड आइडिया है, आप वो रिस्क ज़रूर लीजिए। आपको पता नहीं है कि आपको लाइफ कहाँ लेकर जाएगी और अगर कुछ नहीं भी होता तो उसकी लर्निंग आपके लिए हमेशा बहुत वैल्यूएबल रहेगी। एक्सपीरियंसेस ही आपको बेहतर इंसान और बेहतर बिजनेस पर्सन बनाते हैं, तो ट्राई करने से और फेलियर से कभी मत डरिएगा।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।